जय श्री राधे, सभी को मेरी तरफ से नमस्कार। मैं रुपेश कुमार मिश्रा एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत करता हूं। लगातार मैं अभी अपलोडिंग का काम चल रहा है, इसलिए नमस्कार भी बार बार हो रहा है। सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने इस प्यारे यूट्यूब चैनल पे। तो चलिए, अब बहुत सारे छात्रों का कमेंट आ रहा था कि भैया थोड़ा इंग्लिश सब्सिडियरी का जो है ना, सब्सिडियरी बोल रहे हैं सॉरी, इंग्लिश कंपोजिशन वाला जो है पचास अंक का, उसका थोड़ा वीडियो अपलोड कर दीजिए। पार्ट वन का जो अभी एग्जाम हुआ है दो हज़ार इक्कीस में। तो चलिए मैं आप लोग को जो है इंग्लिश सबसी इंग्लिश जो है कंपोजिशन पचास अंक का डिग्री पार्ट वन, उसका मैं आंसर की आप लोग को बताने जा रहा हूँ। जो लोग परीक्षा दे के आए हैं फर्स्ट सिटिंग में, वो अपना आंसर की इससे मिला लीजिए। शत प्रतिशत इसमें एक आध मिस्टेक होना एक्सेप्शन की बात है, ये मैं पहले ही बोल देता हूँ हर एक वीडियो में। एक आध मिस्टेक जो कि आप लोग, आपको मौका ना मिले कमेंट में आके आप बोलो, बोलने वाले तो फिर भी बोल देते हैं, लेकिन मेरा पूरा प्रयास रहता है कि कहीं भी गलतियाँ ना हो, गलत तरीके का कंटेंट किसी भी छात्र तक ना पहुँचे। अगर आप सही नहीं दे सकते हैं तो गलत भी देने का आपके पास में कोई अधिकार नहीं है, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं इंग्लिश सब्सिडी का। जो लोग चैनल चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स में अपना प्रतिक्रिया अवश्य दीजिएगा, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, और उसके बाद जो है सो बगल में बेल आइकन होगा उसको प्रेस कर लीजिए नोटिफिकेशन के लिए। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम का, तो टेलीग्राम में जुड़ जाइए। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। इंग्लिश सब्सि इंग्लिश बार बार सब्सिडी बोला जाता है, पचास मार्क्स कंपोजिशन, कितना, फिफ्टी मार्क्स। चलो, O Captain My Captain has been composed by, तो इसका जो राइट आंसर होगा आप लोगों को हो जाएगा एक का D, Walt Whitman. O Captain My Captain has been written by Walt Whitman, ये एकदम सही होगा, ओ कैप्टन माई कैप्टन यही तो होना चाहिए। Virtue has been composed by, तो ऑप्शन नंबर दो का डी जो है वो सही है, जॉर्ज हर्बर्ट। चलो मिलाते चलो आप लोग। तीन का जो है, तीन का राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों को डी, इसमें लगा हुआ है, ये सही है। जो टिक लगा हुआ जरूरी नहीं है वही सही होगा, अगर वो सही होगा तो मैं बोल दूंगा, अगर गलत हुआ तो मैं बता दूंगा कि वो सही लगा हुआ टिक गलत है, मैं उसको सही कर दूंगा। She is a phantom of delight has been composed by, तो चार का भी राइट आंसर होगा डी, इसमें भी आपको बता दिया गया है कि ऑप्शन नंबर डी सही है। उसके बाद पाँच का जो है tomorrow and tomorrow is an extract from, ये जो राइट आंसर इसका होगा पाँच का वो हो जाएगा आप लोग को D Macbeth. Tomorrow and tomorrow जो है सो मैकबेथ से एक्सट्रैक्ट किया गया है, तो पाँच का डी ऑप्शन जो लोग लगा के आए हैं वो बिल्कुल सही है अपनी जगह। We but teach bloody instructions, ये जो छः का है राइट आंसर, ये लाइन नहीं समझ में आया इसलिए जिन्होंने सॉल्व करा है तो इसलिए इसको छोड़ दिया गया, स्किप कर दीजिए इसको। चलिए नहीं हुआ तो छोड़ देंगे, आंख मूंद के क्यों लगाएंगे जी। वर्ड्सवर्थ वाज, तो इसका जो राइट आंसर होगा सात का वो होगा डी, लगातार में देख रहे डी ये आंसर हो रहा है, रोमांटिक पोएट, ठीक है। आठ का जो राइट आंसर होगा जॉर्ज हर्बर्ट वाज, चलिए अब आठ का देखते हैं। तो आठ का जो राइट आंसर होगा आप लोगों को क्या हो जाएगा, मेटाफिजिकल है, रोमांटिक है, विक्टोरियन है, तो आठ का होगा मेटाफिजिकल। जॉर्ज हर्बर्ट, जॉर्ज हर्बर्ट क्या थे, मेटाफिजिकल। सी मत लगा देना। इसका जो राइट आंसर होगा आठ का वो क्या हो जाएगा, ए। इस पे लगाओ मेटाफिजिकल पे। नौ का देखो वाल्ट विटमैन वाज, तो नौ का होगा सी जी, अमेरिकन। राइट आंसर होगा सी। शेक्सपियर बिलोंग टू, तो ऑप्शन नंबर इसका जो होगा टेन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी, एलिजाबेथन एज। ठीक है, Shakespeare belongs to Elizabethan age. Rise up as the flag is flung, ग्यारह का राइट ऑप्शन होगा B, O captain my captain. उसके बाद ट्वेल्व पे चलते हैं हम लोग, आगे आगे धीरे धीरे बढ़ते चलते हैं। ट्वेल्व का जो राइट आंसर होगा वो सही दिया हुआ है नहीं, हाँ ए है। Days on earth are very short like a brief candle, like a brief candle, तो इसका जो राइट आंसर होगा short lived flame of life, A option सही है। ये लाइन सब लिया जाता है बीच में पोएम से। विच वन इज करेक्ट, तो इसमें से कौन सा बोला है कि स्पेलिंग सही है, तो ये सी नंबर ऑप्शन सही है। तेरह का यही होगा, सी होगा, ठीक है। चौदह का लगाइए तो चौदह का जो राइट आंसर होगा वो होगा A, she was a phantom of delight, ठीक लगा हुआ वो सही है। पंद्रह का जो राइट आंसर होगा वो होगा C, she a phantom of delight tribute किया था वाइफ पे, C. Now what was the name of Wordsworth wife, Wordsworth की वाइफ का नाम क्या था। सोलह का जो राइट आंसर होगा वो होगा सी, मैरी पता नहीं हचिनसन, तो सी ऑप्शन पे आप लोग टिक लगाइए। टिक लगाए हुए हैं तो अपना मिलाते चलिए, जैसा आपको इसमें मिल रहा है आपके आंसर से जितना सही वही आपका रिजल्ट में प्रकाशित जो होगा तो वही रिजल्ट आप लोगों को मिलने वाला है। सत्रह का जो राइट आंसर होगा वर्ड्सवर्थ लिव्ड फॉर, सत्रह का right answer is C eighty years, ठीक है। सत्रह का राइट आंसर, सत्रह सौ सत्तासी सत्तर में इनका जन्म हुआ था, अठारह सौ पचास में इनका मृत्यु हो गया था, तो अस्सी वर्ष इन्होंने जिया। रॉबर्ट ब्राउनिंग क्या थे, तो इसका जो राइट आंसर होगा अठारह का वो आप लोग लगाओ इंग्लिश या ब्रिटिश, तो इसमें ब्रिटिश होगा राइट आंसर, अठारह का ए। देख रहे हैं एकदम सटीक है उत्तर, किसी में कोई डाउट नहीं है। आप लोग अपना पूरा मिला लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मत सोचना है कहीं गलती है, कहीं गलती नहीं है, जो नहीं था पता वो छोड़ दिया गया। Home thoughts from abroad during the poet's stay in, कहाँ पे, तो उन्नीस का राइट आंसर होगा C Italy, Italy Rome. Home thoughts from abroad is a patriotic poem, बीस का भी सी ऑप्शन सही है, इन्होंने टिक लगाया है। इक्कीस का रॉबर्ट ब्राउनिंग, इक्कीस का जो राइट आंसर होगा बी विक्टोरियन पोएट, अपना लगा लीजिए आप लोग, बी ऑप्शन सही है। Home thoughts from abroad, abroad depicts poet's love for, कहाँ पे, तो बाईस का बी, खाली इंग्लैंड वाला है पोएट सब। Isaac Rosen was killed in first world war, option number B, A मत दे दीजिएगा, बी। उन्नीस सौ सत्रह में उनका देहांत हुआ था ना इजैक रोजनबर्ग का, सत्ताईस वर्ष की, अट्ठाईस वर्ष की उम्र में इनका देहांत हो गया था। Isaac Rosenberg died at the age of twenty eight years, option number C is right, अट्ठाईस साल की उम्र में। Rosenberg was English, option number D. Rosenberg was trench poet, एकदम सही, ऑप्शन नंबर ए छब्बीस का। सत्ताईस का I am senior, अब थोड़ा सेंटेंस इस टाइप का आ गया। सत्ताईस का जो राइट आंसर होगा आप लोगों को हो जाएगा क्या, A, a number of boys have come, option number A. He said that he, उनतीस का राइट आंसर होगा, अट्ठाईस नहीं है जी, अट्ठाईस हो तो गया। उनतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आप लोगों को A, will. He said that he will come the following day, A option सही है। मिलाते चलो, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्या है क्वेश्चन। ही इज़, अगला क्या है ना जी, ऊपर चलिए, ही इज, कहाँ गया, he is an M L A. तीस का जो राइट आंसर होगा वो तो सी होना चाहिए मेरे हिसाब से, तो तीस का सी सही जवाब है, तीस का सी। इकतीस का each boy and each girl, इकतीस का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा ए, सिंगुलर है, each boy and each girl is in the class. C क्यों लिख दिए, ए नंबर ऑप्शन is, ठीक है, सिंगुलर में है इसलिए, किस में है, सिंगुलर में। एदर ऑफ द गर्ल्स, इसका जो राइट आंसर होगा बत्तीस का वो हो जाएगा बी शायद होना चाहिए मेरे हिसाब से। इधर के बाद क्लोजेस्ट नॉन या प्रोनाउन जो रहेगा उसके अकॉर्डिंग वर्ब आएगा। क्लोजेस्ट नॉन या प्रोनाउन, इसमें मेरे को थोड़ा शक लग रहा है, इसको आप लोग थोड़ा देख लेना। Either of the girls are या इज में से कोई एक होगा, वेयर नहीं होगा। इसमें जो है the Ganga ji is sacred river, मतलब पवित्र है। तैंतीस का जो राइट आंसर होगा बी, द लग जाएगा, किसी खास चीज़ के लिए द लग जाता है। चौंतीस का जो राइट आंसर होगा, चौंतीस का राइट आंसर आप लोग को होगा D, option number ask. He asked me what I was doing. I believes, पैंतीस का जो राइट आंसर होगा वो होगा B, I believes in God, option number B. छत्तीस का मिलाओ, she does not know how to swim, how लगेगा इसमें, सी नंबर ऑप्शन सही है छत्तीस का। सैंतीस का लगाओ तो सैंतीस का जो राइट आंसर होगा वो होगा ए, इज लगाएगा, ठीक है। अड़तीस का देखो, ही वाज बॉर्न, अड़तीस का राइट आंसर आपको ए होगा, he was born in nineteen eighty. At मत लगा देना, किसी ग्राम का पता आप नहीं बता रहे हो जो एट लगाओगे। ब्रेक डाउन, इसका मतलब क्या होता है इस सेंटेंस का मतलब, टू फॉल। उनचालीस का राइट आंसर होगा आपको ए, बेसंभाल हो जाना, उनचालीस का जो है आपका ए होगा, बी नहीं होगा। To go out of order, option number A is correct. Give in, चालीस का जो राइट आंसर होगा वो सी होगा, to fail defeated, give in मतलब हार जाना, हाँ हार मान लेना, option number C is correct, चालीस का ऑप्शन सी। इकतालीस का ब्रिंग अप, तो इकतालीस का राइट आंसर होगा सी, पालन पोषण करना, to take care of, bring up मतलब to take care of, option number C. Put down, बयालीस का राइट आंसर होगा C, to write, option number C इसका करेक्ट है दोनों का। चलो अब आगे देखते हैं, वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया जी, तो आप लोग तो देखेंगे नहीं, वीडियो पूरा देखिए तभी समझ पाएंगे। इन ब्लैक एंड वाइट, तो तैंतालीस का जो राइट आंसर होगा बी, लिखित रूप में, इन राइटिंग। चौवालीस का जो राइट आंसर होगा, चौवालीस का तो बी होगा, अधमरा, टू बीट, ये वाला ऑप्शन सही है। पैंतालीस का ब्रेकआउट, पैंतालीस का right answer A, to spread. छियालीस का तो राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों को क्या, डी, ये इसमें नहीं होता है, पता नहीं दरार होता है, तो ऑप्शन नंबर डी। सैंतालीस का देखो तो सैंतालीस का आंसर, राइट आंसर डी होगा, ये भी नन ऑफ these होगा, इसलिए क्योंकि तीव्र इच्छा रखना होता है, लुक फॉर मतलब लुक फॉर सैंतालीस का डी, ठीक है, नन ऑफ these.
लुक फॉर मतलब हो सकता है केयर भी हो या सर्च, नहीं नहीं वो नहीं होगा। कम ऑफ, अड़तालीस का राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों को डी, पैदा लेना, नन ऑफ these, ठीक है। उसके बाद उनचास का भी आंसर हो जाएगा D, do away with which means समाप्त कर देना, तो ऑप्शन नंबर डी इसका भी करेक्ट है। सब में डी डी होते जा रहा है। उसके बाद ब्रेक द आइस, तो ऑप्शन नंबर इसका होगा सी, टू रिमूव साइलेंस, ठीक है। पचास क्वेश्चन आप लोग का हो गया एम बी इंग्लिश का। आप लोग अपना पूरा मिला लो, इससे अपना आंसर की जो आ रहा है वही आपका रिजल्ट है, मैंने बता दिया। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना प्रतिक्रिया दीजिए कि आगे आप किस चीज़ के लिए कमेंट कंटेंट आप लोग का अपलोड किया जाए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आप अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत और सभी को मेरी तरफ से नमस्कार और आगे की परीक्षा के लिए ऑल द बेस्ट।